हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की जो मेरी रेसिपी है वो है prawns ghee roast, जो कि बहुत ज़्यादा यमी बनते हैं। तो उसके लिए चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, जिससे हर रेसिपी आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ के जी प्रॉन्स लिए थे, उसको अच्छे से क्लीन कर लिया था। अब इन्हें मैरिनेट कर लेंगे। तो उसके लिए मैंने आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी डाल के इसको अच्छे से मैरिनेट कर लिया था। इसको मैरिनेट कर लेंगे हाफ एन आवर के लिए। उसके बाद हम बनाएंगे अपना दूसरा मसाला। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने तीन से चार चम्मच दही लिए थे, उसको अच्छे से फेंट लिया। अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा ड्राई मैंगो पाउडर मैंने ऐड किया था। यहाँ पे बहुत से लोग इमली का पल्प भी डालते हैं, तो मैंने वो नहीं डाला, मैंने थोड़ा सा खटाई पाउडर ऐड किया था सिर्फ खटास के लिए हल्की सी, और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करके इसको अच्छे से फेंट लेंगे। तो अब यहाँ पे हम सबसे पहले पैन में ऐड करेंगे घी। तो घी जैसे ही हमारा गर्म हो जाएगा तो हमने जो प्रॉन्स मैरिनेट किए थे दही और नमक के साथ, उसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो सारे ही प्रॉन्स इसमें हम ऐड कर देंगे। प्रॉन्स या झींगा, इसको अगर सफाई की आपको रेसिपी चाहिए कि उसे क्लीन कैसे किया जाता है जिससे इसकी स्मेल बिल्कुल भी ना आए, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, बोलिए, तो मैं उसका भी वीडियो आपको दूंगी। बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं और बिल्कुल भी इसमें से सी फूड है तो बिल्कुल भी वैसी स्मेल नहीं आती है, जिस वजह से बहुत से लोग नहीं खाते हैं। तो इस तरीके से आप भी बनाएंगे ना तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी भी बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक से दो मिनट में हमारे प्रॉन्स जो हैं अच्छे से फ्राई हो गए थे घी के साथ। एक से दो मिनट ही इसे फ्राई करना, उससे ज़्यादा फ्राई नहीं करना, तो इसे बाहर निकाल लेंगे। तो सेम पैन में ही मैंने एक प्याज ली थी, बारीक कट कर लिया था, उसको ऐड किया। प्याज को अच्छे से सौटे कर लेंगे इसमें और थोड़ा सा घी और ऐड कर लेंगे। प्याज हमारी लाइट ब्राउन हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने जो दही का मिक्सचर बनाया था सारे मसालों के साथ, उसको ऐड कर देंगे और इसके मसाले को अच्छे से पका लेंगे। ऑयल सेपरेट होने तक मसाले को अच्छे से पका लेना है इस तरीके से। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और दो से तीन मिनट के लिए इसको और अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा मसाले ना अच्छे से पक गया और ऑयल भी सेपरेट होने लग गया है। तो यहाँ पे ऐड करेंगे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और इसको भी इसमें मिक्स कर लेंगे।
ये बहुत ज़्यादा यमी लगता है। और मेरा एक झींगा फ्राई की भी रेसिपी है, prawnsfry, अगर आपको वो भी रेसिपी देखनी ना तो मैं यहाँ पे वीडियो का लिंक दे दूँगी, आप ज़रूर से देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी और वो भी बहुत यमी और क्रिस्पी बनते हैं। अब यहाँ पे मैंने अपने सारे प्रॉन्स जो फ्राइड हैं उनको ऐड कर दिया है और अच्छे से मसाले में उनको कुक करना है, तो अच्छे से लपेट देंगे मसाले में। और यहाँ पे ऐड करूँगी थोड़े से कढ़ी पत्ते, फ्रेश कढ़ी पत्ता डालेंगे तो उसका फ्लेवर और भी ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसको मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च ली थी, उसको भी बीच से स्लिट करके डाल दी। अब देखिए मसाले आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, क्योंकि कोई कोई मसाले बहुत मतलब खाना पसंद करते हैं, कोई मसाले कम खाना पसंद करता है, तो वो सब अपने हिसाब से आप बैलेंस कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा लेमन का जूस भी ऐड किया था, उसको भी अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे हमारे मज़ेदार से prawns ghee roast बनके रेडी हो चुके हैं। आप इसको पराठे के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए या इवन दाल चावल बनाइए और इसके साथ खाइए, आपको सच में बहुत ज़्यादा यमी लगेगा। तो मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.